लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, प्रेमा के बारहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। इस भाग का शीर्षक है, एक स्त्री के दो पुरुष नहीं हो सकते। प्रेमा का ब्याह हुए दो महीने से अधिक बीत चुके हैं, मगर अभी तक उसकी अवस्था वही है जो कुंवारेपन में थी। वो हरदम उदास और मलिन रहती है। उसका मुख पीला पड़ गया, आँखें बैठी हुई, सिर के बाल बिखरे। उसके दिल में अभी तक बाबू अमृत राय की मोहब्बत बनी हुई है। उनकी मूर्ति हरदम उसकी आँखों के सामने नाचा करती है। वो बहुत चाहती है कि उनकी सूरत हृदय से निकाल दे, मगर उसका कुछ बस नहीं चलता। यद्यपि बाबू दाननाथ उससे सच्चा प्रेम रखते हैं और बड़े सुंदर हंसमुख मिलनसार मनुष्य हैं, मगर प्रेमा का दिल उनसे नहीं मिलता। वो उनसे प्रेम भाव दिखाने में कोई बात उठा नहीं रखती। जब वो मौजूद होते हैं तो वो हंसती भी है, बातचीत भी करती है, प्रेम भी जताती है, मगर जब वो चले जाते हैं तब उसके मुख पर फिर उदासी छा जाती है। उसकी सूरत फिर वियोगनी की सी हो जाती है। अपने मैके में उसे रोने की कोई रोक टोक न थी। जब चाहती और जब तक चाहती रोया करती थी, मगर यहाँ रो भी नहीं सकती या रोती भी तो छिपकर। उसकी बूढ़ी सास उसे पान की तरह फेरा करती है, केवल इसलिए नहीं कि वो उससे प्रेम करती या उसका दबाव मानती है, बल्कि इसलिए कि वो अपने साथ बहुत सा दहेज लाई है। उसने सारी गृहस्थी पतोहू के ऊपर छोड़ रखी है और हरदम ईश्वर से विनय किया करती है कि पोता खिलाने के दिन जल्द आए। बेचारी प्रेमा की अवस्था बहुत ही शोचनीय और करुणा की योग्य है। वो हंसती है तो उसकी हँसी में रोना मिला होता है। वो बातचीत करती है तो ऐसा जान पड़ता है कि अपने दुख की कहानी कह रही है। बनाव सिंगार में उसकी तनिक भी रुचि नहीं है। अगर कभी सास के कहने सुनने से कुछ सजावट करती भी है तो उन पर अपनी उदासी नहीं खुलने देती। ऐसा मालूम होता है कि इसकी कोमल गात में जो मोहनी थी वो रूठकर कहीं और चली गई। वो बहुधा अपने ही कमरे में बैठी रहती है। हाँ कभी कभी गाकर दिल बहलाती है, मगर उसका गाना इसलिए नहीं होता कि उससे चित्त को आनंद प्राप्त हो, बल्कि वो मधुर स्वरों में विलाप और विषाद के राग गाया करती है। बाबू दाननाथ इतना तो शादी करने के पहले ही जानते थे कि प्रेमा अमृत राय पर जान देती है, मगर उन्होंने समझा था कि उसकी प्रीत साधारण होगी। जब मैं उसको ब्याह कर लाऊँगा, उससे स्नेह बढ़ाऊँगा, उस पर अपने को न्यौछावर करूँगा तो उसके दिल से पिछली बातें मिट जाएँगी और फिर हमारी बड़े आनंद से कटेगी। इसलिए उन्होंने एक महीने के लगभग प्रेमा के उदास और मलिन रहने की कुछ परवाह न की। मगर उनको क्या मालूम था कि स्नेह का वो पौधा जो प्रेम रस से सींच सींच कर परवान चढ़ाया गया है, महीने दो महीने में कदापि नहीं मुरझा सकता। उन्होंने दूसरे महीने भी इस बात पर ध्यान न दिया, मगर जब अब भी प्रेमा के मुख से उदासी की घटा फटते न दिखाई दी, तब उनको दुख होने लगा। प्रेम और ईर्ष्या का चोली दामन का साथ है।
दाननाथ सच्चा प्रेम दिखाते थे, मगर सच्चे प्रेम के बदले में सच्चा प्रेम चाहते भी थे। एक दिन वो सवेरे मकान पर आए और प्रेमा के कमरे में गए तो देखा कि वो सिर झुकाए हुए बैठी है। इनको देखते ही उसने सिर उठाया और चोर आंचल से आंसू पोंछ उठ खड़ी हुई और बोली, मुझे आज न मालूम क्यों लालाजी की याद आ गई थी। मैं बड़ी देर से रो रही हूं। दाननाथ ने उसको देखते ही समझ लिया कि अमृत राय के वियोग में आंसू बहाए जा रहे हैं। इस पर प्रेमा ने जो यों हवा बतलाई तो उनके बदन में आग लग गई। तीव्र चितवनों से देखकर बोले, तुम्हारी आंखें और तुम्हारे आंसू, जितना रोया जाए रो लो, मगर मेरी आंखों में धूल मत झोंको। प्रेमा इन कठोर वचन को सुनकर चौंक पड़ी और बिना कुछ उत्तर दिए पति की ओर डबडबाई हुई आंखों से ताकने लगी। दाननाथ ने फिर कहा, क्या देखती हो प्रेमा? मैं ऐसा मूर्ख नहीं हूं जैसा तुम समझती हो। मैंने भी आदमी देखे हैं और मैं भी आदमी पहचानता हूं। मैं तुम्हारी एक एक बात को गौर से देखता हूं, मगर जितना देखता हूं उतना ही चित्त को दुख होता है, क्योंकि तुम्हारा बर्ताव मेरे साथ फीका है। यद्यपि तुमको ये सुनना अच्छा न मालूम होगा, मगर हार कर कहना पड़ता है कि तुमको मुझसे लेश मात्र भी प्रेम नहीं है। मैंने अब तक इस विषय में जबान खोलने का साहस नहीं किया था और ईश्वर जानता है कि तुमसे किस कदर मोहब्बत करता हूं, मगर मोहब्बत सब कुछ सह सकती है, रुखाई नहीं सह सकती, और वो भी कैसी रुखाई जो किसी दूसरे पुरुष के वियोग में उत्पन्न हुई हो। ऐसा कौन बेहया या निर्लज्ज आदमी होगा जो ये देखे कि उसकी पत्नी किसी दूसरे के लिए वियोगनी बनी हुई है और उसका लहू उबलने न लगे और उसके हृदय में क्रोध की ज्वाला न धधक उठे। क्या तुम नहीं जानती हो कि धर्मशास्त्र के अनुसार स्त्री अपने पति के सिवाय किसी दूसरे मनुष्य की ओर कुदृष्टि से देखने से भी पाप की भागी हो जाती है और उसका पतिव्रत भंग हो जाता है? प्रेमा, तुम एक बहुत ऊंचे घराने की बेटी हो और जिस घराने की तुम बहू हो वो भी इस शहर में किसी से हेठा नहीं। क्या तुम्हारे लिए शर्म की बात नहीं है कि तुम एक बाजारों की घूमने वाली राण ब्राह्मणी के तुल्य भी न समझी जाओ और वो कौन है जिसने तुम्हारा ऐसा निरादर किया? वही अमृत राय जिसके लिए तुम आठों पहर मोती पिरोया करती हो। अगर उस दुष्ट के हृदय में तुम्हारा कुछ भी प्रेम होता तो वो तुम्हारे पिता के बार बार कहने पर भी तुमको इस तरह धता न बताता। कैसी खेद की बात है, इन्हीं आंखों ने उसे तुम्हारी तस्वीर को पैरों से रौंदते हुए देखा है। क्या तुमको मेरी बातों का विश्वास नहीं आता? क्या अमृत राय के कर्तव्य से नहीं विदित होता कि उनको तुम्हारी रत्ती भर भी परवाह नहीं है? क्या उन्होंने डंके की चोट पर नहीं साबित कर दिया कि वो तुमको तुच्छ समझते हैं? माना कि कोई दिन ऐसा था कि वो विवाह करने की अभिलाषा रखते थे, पर अब तो वो बात नहीं रही। अब वो अमृत राय है जिसकी बद चलने की सारे शहर में धूम मची हुई है। मगर शोक और अतिशोक की बात है कि तुम उसके लिए आंसू बहा बहा कर अपने और मेरे खानदान के माथे कालिख का टीका लगाती हो।
दाननाथ मारे क्रोध के कांप रहे थे। चेहरा तमतमाया हुआ था। आंखों से चिंगारी निकल रही थी। बेचारी प्रेमा सिर नीचा किए हुए खड़ी रो रही थी। पति की एक एक बात उसके कलेजे के पार हुई जाती थी। आखिर ना रहा गया। दाननाथ के पैरों पर गिर पड़ी और उन्हें गरम गरम आंसू की बूंदों से भुगो दिया। दाननाथ ने पैर खिसका लिए। प्रेमा को चारपाई पर बैठा दिया और बोले, प्रेमा, रो मत। तुम्हारे रोने से मेरे दिल पर चोट लगती है। मैं तुमको रुलाना नहीं चाहता, परंतु उन बातों को कहे बिना रह भी नहीं सकता। अगर ये दिल में रह गई तो नतीजा बुरा पैदा करेगी। कान खोलकर सुनो, मैं तुमको प्राण से अधिक प्यार करता हूं, तुमको आराम पहुंचाने के लिए हाजिर हूं, मगर तुमको सिवाय अपने किसी दूसरे का ख्याल करते नहीं देख सकता। अब तक न जाने कैसे कैसे मैंने दिल को समझाया, मगर अब मेरे बस का नहीं। अब ये जलन नहीं सह सकता। मैं तुमको चेताए देता हूं कि ये रोना धोना छोड़ो। यदि इस चेताने पर भी तुम मेरी बात न मानो तो फिर मुझे दोष मत देना। बस इतना कहे देता हूं कि स्त्री के दो पति कदापि जीते नहीं रह सकते। ये कहते हुए बाबू दाननाथ क्रोध में भरे बाहर चले आए। बेचारी प्रेमा को ऐसा मालूम हुआ कि मानो किसी ने कलेजे में छुरी मार दी। उसको आज तक किसी ने भूल कर भी कड़ी बात नहीं सुनाई थी। उसकी भावज कभी कभी ताने दिया करती थी, मगर वो ऐसे न होते थे। वो घंटों रोती रही। इसके बाद उसने पति की सारी बातों पर विचार करना शुरू किया और उसके कानों में ये शब्द गूंजने लगे, एक स्त्री के दो पति कदापि जीते नहीं रह सकते। इनका क्या मतलब है? अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास प्रेमा के बारहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में। इस भाग का शीर्षक था, एक स्त्री के दो पुरुष नहीं हो सकते।